हेले दोस्तों वेलकमार तो माई नई वीडियो आज हम बात करने वाले हैं परचंट अशोक की बारे में जोकी कलस्टीवी का पॉपलर शो है इस टेम हेलना रक्षदा खान हेलना की भूमी का निभा रही है जिसे की लोग काफी ज्यादा पसंद कर रहे हैं आज हम उनकी लाइ चांवर इनईसों चोउट्र इस हिसाब से उनकी एज हो गई है अच्टर मॉडल होस्त है नैशनली टिग बात करें तो वह इंड्यन है हॉम्टावन उनका बुंबी है लीजन की बात करें तो इसलाम धर्म को फॉल्व करती है उनकी अब बात करते हैं उनकी फैमिली के बारे उनकी family में mother, father and three brothers और three sisters भी हैं बात करें, married status के बारे में तो वो married हैं उन्होंने सच्चिन त्यागी से साधी की और वो भी by-professor, by-professional actor और singer है और उनकी एक cute सी baby girl भी है जिनसका नाम इशा त्यागी है अब बात करते हैं उनकी education qualification के बारे में उन्होंने एक्स्ट्री college ऑटमाउश बुम्बई से की है और अब बात करते हैं उनकी qualification के बारे में उन्होंने qualification BA English, lateral complete की है उन्होंने debut अब बात करते हैं उनके career की उन्होंने अपना debut जैसे जैसे कोई नहीं से start की और वो उन्होंने 2003 में पहला role play उसके बाद उन्हें सबसे star press के popular show में भी कभी सास भी कभी बहुत थी में इन्होंने तानिया विराना का role play किया फिर उसके बाद star press के ही popular show कसोटी जिंदिगी में मतरा लोखंडे का role play किया फिर उसके बाद जी टीवी के show कसम से में रोसनी चोपड़ा का रोल play किया फिर उसके बाद उन्होंने सोनी टीवी के show महा भारत में अंबिका का रोल play किया इसके बाद उन्होंने magic TV show में कितना कितनी महबत है में अदर गंगा का role play किया उसके बाद उन्होंने life okay के show popular show देवो के दे महादेव में मिंता का role play किया फिर उसके बाद कलस TV के फुलवा show में मुखर जी का रोशनी मुखर जी का role play किया और सारा वन के show जिल्मे सितारों का आंगन होगा वो बहुती famous show था जिसमें कि इन्होंने अच्छी खासी पहस्चान बना ली थी शोनी टीवी के popular show बड़े अच्छे लगते हैं सीजन में उन्होंने इशा संगहानिया का role play किया फिर उन्होंने जी टीवी के show ब्रह्म डाक्चस में सीजन वन में मोहिनी का role play किया फिर उसके बाद कलस टीवी के popular show नागिन 3 में सीजन 3 में सुमित्रा का role play किया जहां से ये इतनी popular हो गई कि इन्हें आज हर कोई जानता है और काफी फैचान भी मिल गई उसके बाद उन्होंने इस्ताप्लस के ही show दुर्गा माता की चाया में उन्होंने दामनी अजे का role play किया इसके बाद उन्हें जी टीवी के तेरे विना जिया ना जाए शो में लचमी राठोर का role play किया अब वो इस तैम परचंड अशोक में हेलना का role play कर रही है आप मुझे कमेंट करके बताना ना भूले कि इनका role आपको कैसा लग रहा है और यह अब बात करते हैं उनकी money factor के बारे में वो पर एपिसोड 1 lakh से 2 lakh चार्ज करती है और प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले थैंक यू फर वाचिंग इस वीडियो आज हम बात करने परचंट अशोक की बारे में जोकी कलस्तीवी का popular show है इस टेम हेलना रक्षदा खान हेलना की भूमी का निबारी है जिसे की लोग काफी ज्यादा पसंद कर रहे हैं आज हम उनकी life style के बारे में बात करने वाले हैं तो उनका नाम है रक्षदा खान निक नेम है रक्षदा ज 27 सितंबर 1974 इस हिसाब से उनकी एज हो गई है फिपनी यह पर फैसनर से एक्टर मोडल होस्त है नेशनल टीगी बात करें